नमस्कार हलचल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर जीरा के सुल्तानपूर रोड पर एक आई 20 कार की ट्रक से हुई भीशन टककर दोन ओजवानों की हुई मौट जालंधर कपूर्थला रोड पर हुआ भीशन सडखाचा एक व्यक्ति की हुई मौट दो गंबीर खायल भाजपा निता को गोली मारने वाले युवक को अम्रिस्तर पुलिस ने बुटबेड के दोरान किया काबू तीस बोर की पिस्टॉल की बरामत और अब हल चल विस्तार से गत रातरी जीरा के कस्वा मक्खू की सुल्तानपूर रोड पर एक I-20 कार और ट्रक में भीशन टक्कर हो गई जिस कारण दो नौचवानों की मौथ हो गई इस सबंद में जानकरी देते हुए मृतक नौचवान के रिष्टदारों ने बताया कि मृतक नौचवान अपने दोस्त के साथ I-20 कार में सवार होकर अपने गाउन को जा रहा था कि इस दोरान उनकी ट्रक के साथ टक्कर हो गई जिस कारण दोनों नौचवानों की मौथ हो गई इस मौके पर सिवल अस्पताल जीरा में तैनात डॉक्टर पृतपाल सिंग ने बताया कि उनके पास दो मरीज आये थे और उनके अस्पताल पहुँचने से पहले ही उनकी मौथ हो चुकी थी जीरा से हल्चल के लिए सतीश विच की रीपोर्ट इस उनके पास पर आपदा नहीं सांता इंफिंड से बढ़ा है की नाम नू सी इना ताथी किन यागज तरीक सिंग के दूसरा जड़ा सी गाओ उस्ष जी सिंग को एक ती दूसरा जड़ा सी गाओं को एनन अना पांड जाजी जालंदर कपूर्थला रोड पर एक भ्यानक सड़क हाथसे में कव्यक्ति की मौत हो गई जबकि दो लोग गंभी रूप से घायल हो गई घायल को अस्पताल में भरती कराया गया है मिली जानकारी के मताबिक बस ने कार को टकर मारी और कार की साइड ओटो से टकरा गई जिससे आटो सीधे जाकर खड़े ट्रक से जाटक रहा जिस कारण आटो चालक की मौत हो गई और दो लोग गंभीर घायल हो गई तो वहीं आटो बुरी तरह से शती ग्रस्त हो गया मौके पर पहुंची पुलिस द्वारा जांच की जा रही है और उचित कारवाई अमल में लाई जा रही है जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट अपर दूटर्म क्रावें जालंधर से और उनने कंडिशन किया शकता क्ति तरह से हुर्ट यह आटोपकी थी औरो पहचान हो गोगीर पर उना प्र्चान होगिया अबरो पॉर्ची भूट्यिशन होंदाए इसकार्ट आटोшने ने था मेरा जवाई की नाम होदा जग जग जी इसा की का मुझे चारदा आटो चलाओ की गल की हुई है तो गड़ी ओंड़ी से कि नुआ अले ने गड़ी मगरो ठोगते ती यह जाना से इना ने ते जलन्दर चलाओ दे इसा किजे बेच वह या कि पता लगदा कि कर बूसले आटो अटो अटो अधा ड्याओ जी आजिक जैने नुकसान भी आए वैंड़े निक्सान ने गुए यह जाने नुक्सान भी आए पत दिनों भाचपा नेता बलविंदर सिंग गिल को गोली मार कर घायल करने वाले युवक को अमरिस्तर पुलिस ने ग्रिफतार कर लिया है। तो वहीं घायल अर्शदीब सिंग को उपचार के लिए अमरिस्तर के गुरुनानक देव अस्पताल में भरती करवाया गया है। इस दुरान मीडिया से बाच्चित करते हुए अर्शदीब सिंग ने कहा कि भाचपा नेता बलविंदर सिंग गिल के पास से दो लाक रुपेओं की सौ ग्राम हैरोईन मिली थी। उसने कहा कि बलविंदर गिल कहता था कि उन्हें बड़ा काम करना चाहिए। वे बुरा काम कर रहा था जिस कारण उसे गुसा आ गया और उसने उस पर गोली चला दी। आते यो बाड़ियां पेंड़ दे वालनों अपना मोटर सेकल लेके फरार हो गया। जिस ते सारे जिले दे विच मैसेज कनवे करवाया गया थे उस मैसेज दे जरीए जड़ा है गया साथे इंचार्च सी आईये जो के अलरड़ी उस लाके दे विच पेट्रॉलिंग कर रह गया और प्रमात्मा दी किरपा रही के किसे भी मलाजम दा उस दे विच नुकसान नहीं होया बट जो अभी कारवाई दे विच इंचार्च सी आईये ने जड़ागियों फारिंग कीती ती जो एक गोड़ी अश दीप सेंगे लिच मास दी खबी लात दे विच वजी जो के जो मौके ते जखमी हो गया थे प्लीस पार्टी ने बहुत ही सुच बूच दे नार उसनो उस जगा तो गिर्फतार कर ले जद उसनों गिर्फतार किता गया तां उस दे कोड़ों एक टी वोर्दा पिस्टल हते एक मोटर साइकल अधे उस दे नार नो जिंदे रौंद दे जब लिए प्रृब मौके तो परामत की तो ज़िता के शारे कोजा यहां एक उसके जगाए जमी परतान में जडाले जोड़े घौल्य मारी क्यों मारी है अगा है उसार है चाहिक टे लेंदें तो परहानी गाली साइज है वहान किरना चिता जिटा जिटा लिए सव ग्राम ह कि ने रही आगा दो लाक दो ने निगाल के पितू इनने के मोटे काम ना कर आगार रहा है एदा बंदा ज्यादा शो और आप दू उतो उतो गाम करना वड़ा मैं गालो दी माली मैंनो ले आग देता है साओ ग्राम ले आती तो उन्हें दो दिन लगे तो मैं चल पहले अन गया मैं अधे करो उन्हें में को गेडे मराए फे में गया अगले देन अंदा शामी यह अधा इदा गार के मीन ना लंगा बाजी अम्रिस्तर की प्रसिद पुस्तक और धार्मिक पत्रिका प्रकाशन कंपनी के चतर सिंग जीवन सिंग फर्म के मालिक के बेटे का अपहरन कर लिया गया है जिसके बाद से इलाके में दहशत का महौल बन गया अम्रिस्तर के पौश इलाके रंजीत अवैनियो में से गत रातरी इस अपहरन की वारदात को अंचाम दिया गया इस मौके पर पत्रकारों से बाच्चित करते गया चतर सिंग जीवन सिंग फर्म के मालिक प्रभजित सिंग ने कहा कि वे अमरिस्सर के रंजीत वेन्यू में डिनर के लिए आये थी जब सभी लोग अंदर चले गए तो उनका लड़का गाड़ी चला रहा था तब लगबग चार युवकाय और बंदूग की नोग पर उनके बेटे का भरन कर लिया उन् पंदीप कौर ने कहा कि उनके द्वारा मामला दर्च कर लिया गया है जल्द ही आरूपियों को ग्रिफतार कर लिया चाईका अमरिस्सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट पर लिए जो भी है उनने इन आउड बेकरी दे बाहर जाके लाती ओधे मग बीचे ट्रेकर लगा है लेकिन वो ट्रेकर दे विच जड़ा हागा गड़ी ओंड़ करके उनने फिर इन आउड दे बाहर लां तो बाद उत्वाथ गए ने बेटेनों अपना बेटा उत्वापस इन साथ नों कमिशनर साथ नों लेकर साढ़ी कोई सुनवाई नहीं होरी याज़ा अई मौकई दे विर्क शाव आए ने खोसासाइद हो रागे ने अनाने मोकइते गए ने उनने विक्या गया पर्चा अदर्ज कर लगेने ते बाकी कहन दे परोशा हो ने दाया सानू कैसी पूरा सेयोग करांगे पाई चातर सेंग जीवासंग दी था जो इव पाईदा काम करते हैं यह पूरी फैमिली यह थे रहन जीदा में यह खाना कानाइब दो बच्चे सी के अपसी दे सामने सारी फैमिली खाना-खान ली स्टार्बाको अली मार्केट ची गई जी इस एब ऐस पर तानुकी लगदा कि नैपिंग दा मामला जहां फिर कोई खोगा दा मामला है। जाल अंदर शहर में चोरी और लूट की वारदाते बढ़ती ही जा रही हैं जिसका ताजा मामला काजी मंडी के नजदी का दमोरिया पुल से सामने आया है जहां दोपहर के समय एक महिला से मोबाइल चीन कर सनैचर फरार हो गए। इस समंद में जानकरी देते हुए पीडित महिला ने बताया कि उसने किष्टों पर मोबाइल लिया हुआ था और अभी पहली किष्ट का ही भुकतान किया था और लुटेरे उससे मोबाइल लूट कर फ लुपियों को काबू कर लिया चाएगा जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट कैबिनेट मंत्री पंजाब बलकार सिंग अम्रिस्सर पहुंचे इस दुरान वे सचकन श्री हरी मंदिर साही में नतमस्तक हुए जिसके बाद वे श्री रामतीरत मंदिर में भी नतमस्तक जिम्मेदारी मिलने की खुशी में वे वाहिगुरु का शुकराना अदा करने पहुंचे हैं और उन्होंने पंजाब वास्यों और भारत वास्यों के भले की अर्दास की है। के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट। आम जनता होदा जो ट्रैक होदा जो जनता अक्सेप्ट कर दी होई होदा। भाजपा के नव नियुक्त प्रधान बनने के बाद सुनील जाखड अमरिसर पहुंचे। जहां पर उन्होंने सचकुन श्री हरीमंदिर साहिब में नतमस्तक होकर सरबत के भले की अरदास की। इस मौके पर भाजपा की पूरी लिडर्शिप उनके साथ मौजूद रही। इस मौके पर पत्रकारों से बादचित करते हुए सुनील जाखड ने कहा कि गुरू घर का आशिरवाद लेने के लिए वे यहां आए हैं उनकी कृपा से ही वे इस जगय पर पहुंचे हैं। कि गुरू घर में खड़े होकर कोई भूल नहीं करना चाते। इस बात का जवाब वे राचनितिक मंच पर देंगे। वे गुरू घर की मान और मर्यादा को भंग नहीं करना चाते। अमिसर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट। पहला भी गुरू महराजदा जो कुछ है गुरू महराजदी देन है इन्हीं की किरपा से सजे हैं हम। अज गुरू महराजदा शुकराना करन। गुरू महराजदों मेर दी बक्षिस वास्ते गुरू महराजदों। आज पंजादे मुद्यांते काल उठान वास्ते पंजाबी पंजाबियत के सडी वाईचारक साज़ दे वास्ते हमेशा वाज उठाने रही हैं। दे वास्ते अर्दास कीती है हो ना तो आज बक्षीश मंगी है नहीं मैं कहना चाहूंगा जी गुरू कर दे दर्बार चे खड़के देशिवा वर मोहे हैं शुब करमनते कब हूना टरू जब जाये लड़ू अरी से तब निश्चे कर अपनी जीत करूं पंजाब दे वास्ते पंजाब दे मुद्याव वास्ते पंजाब दे पलाई वास्ते धुरू महराज दे महरनाल तंडल टकते पंजाब हतंदू पढ़ा देगे एक तरफ पंजाब की जेलों में गैंक्स्टर नीची चैनलों को इंटर्व्यू दे रहे हैं तो वहीं इस इंटर्व्यू के बाद अब पंजाब की कई जेलों में जैमर लगाने की शुरुवात कर दी गई है और इसमें सबसे पहले नाम अमरिस्टर की केंद्रिय जेल का आया अचारा है और लगातार ही दो महिनों से इलाका वासियों की और से जेल के बाहर धरना परदर्शन कर कई बार मांग पत्रे दिये जा चुके हैं इस मौके पर फतापूर इलाके के निवासियों ने बताया कि जब से जेल के नस्दीक जैमर लगाया गया है उससे उन्हें परवाही नहीं करना चाते हैं लेकिन उनके घरों में भी नेटवर्क ना आने के कारण उनका काफी नुकसान हो रहा है इसलिए वे जेल प्रशासन से अपील करते हैं कि इसकी रेंज थोड़ी कम की जाए ताकि उन्हें किसी भी प्रकार की मुश्किल का सामना ना करना दोदो किलो मिट्र रेंजेड़ी पिंडा देवे चौनी बांदो गी सी उन्हें लाकान वासी यहने अगे वितर ना लाया सी आगे जेल प्रबांद ने पंदरा देन दा समा मंगया सी पर वो पंदरा देन उन्हें का शड़े भी जेल लोग आज कठे हुए यह बाद ज नही बच्चे जिना दे पढ़ रहे ने ओ पढ़नी पा रहे जेको यह अंबर जंसी सेवा मेडिकल दी ओ फोन नी कार पा रहे सिद्धा जाके होस्पीटल एडमेटर होना प्यार है वह मन्ने अभी स्वेरे टीमा साथिके को जो लोकल बंदे लाया के जिड़ा इना सर्वे करवा आके एड़ी बाउंडरी वाल्द ओतों ताके जड़ी जैंबरांदी रेंज रखी जाओगी यह सब्सक्राइब कर देंगे पार जिना दक सूरी कोईनी सारा पेंडी मतलब फूनी चलने एड़ी से गाल गल्त ही वही मन्ने आपी शेती तो शेती है मसले दाहा लकाट के जिस इस मामला दे विच्चे तुसी एड़ी सालों मंग पूर्त देर आयो जो टावर लगाया गया है इसे करते चे आसपास दे प्रोणिया दे विच्चे अतरहां दे विच्चे मोवाइन सेवा वादत होई है मंग पस तरसी तो अड़ा सब्तार कर लिया है असी उपर अपने ब आसदे सब तो पहल है और जो टावर लगाया जा रहे रहे हैं कि मानेयों को हाई गोड दे आडेशनल लग रहे हैं कि इन्न टावरां दे जो साथी गौर्णा जो मैंशा है वह ए है कि देस नी शुरक्या आसपास दे लोकां दी शुरक्या और सूपे दे अंदर आमन के नू कि अधिया बंदी या कोई दोशी बाहर फॉन करके किसी दो परिशान ना कर सके या कोई ऐसी एक्टिविटी ना कर सके जो साथी देश दें सबस्क्राव है या सथी सूपे दी अमन चाहने दें सब्सक्राव हो ये टावर लगदा है अंदरों घृत तरा ने क्लना जानी है बंद हो जान्दी हैं। सोसाइटी जालंधर जिला सांच केंद्र तथा जिला महिला हेल्थ डेस्क की और से जागरुकता शिवर का योचन रुद्र डांस एंड फिटनेस क्लब नस्दीक जी अन्डियू लदेवाली रोड जालंधर में सोसाइटी की अध्यक्ष दिपाली बागडिया की अध्यक्षत बिजानकरी दीकी इसके इलावा जिला कनूनी सेवा प्राधीकरन द्वारा प्रदान की जाने वली सेवा और आधार काड को अपडेट करने के बारे में भी जागरुक किया किया इस मौके पर साइबर सेल कार्याले के इंस्पेक्टर गुर्दी प्लाल, इंस्पेक्टर संजीफ कुमर, बचितर सिंग समाज सेविका, प्रवीन अबरॉल, हतिंदर तलवार, चंदर भाटिका, सोनूस होता, बिल्लू प्रधान, अनिल्ठाकुर, सोमनाथ, रजनीश कपाही, विक्रांद विकी हनी, रमन प्राशर, अशोक भागत, प्रवीन बांसल, अंकिता दता, ममता गिल नीरु शर्मा, सरोज बजाज, गोतम गिल अक्षे शर्मा, कीती दता, तनमे जयन, नवी मटू भी मौचूद रहे कर दी सांच के देरी मेरा साथ इता, मैं सामदा भी तानवाद कर दी कि आजगल बबैर होनी, बहुत लोगड है, जड़ा सांच के दर लोगप राला किता जा रहे है, और जगा-जगा किता जाएगा, और लोगन बेर हिती के इते हांदे में बहुत तानॉत कर दी आज सर्व इतिकारी वेलफर्स चाहिए मैड़म दिबाली वावियावलों एक सांच के इंदर दे साइबर क्राइम दे रहा ही एक सेमिनर करवाया गया जिस रिच महले दे आम पब्लिक दों साइबर क्राइम तों साइबर क्राइम तों पी-पी-एम-एम वोमेन हेल्फ इस तो लावा पुलिस वलों जूज किते जांदे हेल्फ लाइन नम्रावारे भी दस्यागे तारे इलांकरवासिया दा और इंस्पेक्टर जुदिक लाजी दा प्रोड़ी दा बहुत बहुत तन्वाद करनी है जिनना ने बहुत थोड़े समय दे बेच बहुत सारिया साइ पर क्राइब मारे हैप लाइन परे वेमें हैप लाइन पर चांदना पाया कि इन ना तो अवेर होके असी किस तरह पाच सकते हैं चात्रों को स्पोर्ट्स के शुत्र में बहतरीन फसिल्टीज देने के लिए सेंट सोल्चर ग्रूप आफ इंस्टिटूशन द्वारा एक और पहल की गई इस पहल में भविश्य में स्पोर्ट्स के विकास जरूरतों को समझते हुए संस्था द्वारा सेंट सोल्चर के मुख्य कैंपस जालंधर अम्रिसर बाइपास के पास में विशाल स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स बनाया गया है जिसका उधगाटन IKG, पंजाब टेक्निकल युनिवस्टी के वाइस चांसलर, डॉक्टर सुशेल मितल, ग्रुप के चेर्मेन अनिल चोपडा, वाइस चेर परिसन संगीता चोपडा द्वारा IKG, पंजाब टेक्निकल युनिवस्टी रजिस्टरार, डॉक्टर S.K. सबी कॉलिचों के डाइरेक्टर्स और प्रिंसिपल्स की उपस्तिती में करते हुए बताया गया कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में चात्रों को आधुनिक स्पोर्ट्स सुविधायें प्रदान की जाएंगी, संस्था के चात्रों के इलावा दूसरी स्कूलों, कॉलिचों और अन्य भी आकर प्रेक्टिस करना और ट्रेनिंग लेना चाते हैं तो वे भी आ सकते हैं इसका कॉम्प्लेक्स में इंटरनेश्वल गेम से तु तयार करने के लिए बड़ा स्विमिंग पूल, ओपन, एर थेटर, लॉन, टैनिस, बेडमिंटन, योग, मेडिटेशन सेंट इत्यादी बनाया गया है, इस अफसर पर एंटर सुभाज शर्मा, डाक्टर आर के पुष करना, डाक्तर वीना दादा, डाक्तर अलका गुप्ता, संदीप लोहानी, अमरपाल सिंग, डाक्टर गूर्पीत सिंग सैनी, डाक्टर किर्पाल सिंग भुल्लर, वरुशाली, चो महिला अध्यापक को नोटिस दिया विभाग अधिकारी ने कहा कि अध्यापक ने बच्चों के साथ वीडियो बनाकर पंजाब सरकार के किलाफ नारे बाजी की जिसमें बच्चे शामिल हुए इससे शिक्षा विभाग का अक्स खराब हुआ है इसलिए पांच दिनों में महिल अध्यापक इस पर अपना स्पष्टी करन दे नहीं तो कारवाई की जोएगी तो वहीं वीडियो वाइरल करने वाली महिला अध्यापक का कहना है कि उन्हें नोटिस मिला है लेकिन स्कूल में बच्चों ने पूछा था कि मैडम आपके पाउं में क्या हुआ है फिर उन्हो अध्याप नहीं दिया तो उसके बाद कारवाई होगी संगरूर से हल्च्वल के लिए जस्वीर मान की रिपोर्ट लोकाल ही पता लगया है वीडियो बनके स्कूल दे विचो गया इस हड़े जिले दे विच्चे स्कूल दे विच्चे दियापका है गिया सिख्यावलन प्र अध्यान आल इते उतरने बारे दस्या उस बारे जो मैं वीडियो देख्या ओ नहीं होना चाहिदा सी मैडम नूँ स्कूल विपाग दे विच्चे बच्चे दे नाल नहीं संजा करना चाहिदा सी ए बड़ी माडी थे सिख्याविपाग दे अंच थे माड़ा असर पौंदी जाल असी इस मैडम प्रती जो वी विपागी कारवाई बांदिया हैड ओफसनाल ताल मेल करके उस दे उपर बांदी अंशाशनी कारवाई करांगे ते ओधी असी रिपोर्ड विपाग नूँ पेज दा सारे हुन जड़ा क्राइम वैसे ता सिख्या विपाग दे बेच्चे जालंदर चावनी स्थित बावडी धरम शाला में लख दाता पीर जी का 22 वार्षिक मेला श्री श्याम बाबाजी के आशिरवाद से बड़ी धुमदाम से मनाया गया जिसमें पीर मुर्षद बंटी बाबा ने विशेश रूप से पहुंचकर उपस्तित भक्तों को इस दुरान गायक गुर्प्रित गोपी और प्रसिद कवाल मनवार अली ने अपनी कवालियों के माध्यम से बाबा जी की महिमा का गुनगान कर उपस्तित भक्तों को जूमने के लिए विवश कर दिया इस मौके पर मुख्य सेवादार हैपी अटवाल मजिंदर कौर माइकल प्रेमधाम से दीपक बाबा अंश बाबा अमांग बाबा ललित गोईल मनोश शर्मा प्रिंस अमित धर्मकोटी गुर्चरन सिंग सहीत राजनितिक तथा धार्मिक संस्ताओं से जुड़े लोगों न लगता तक पीर जी ता मेला करवाया गया बाबा श्री शाम जी दे से शीरवाद दोली करवाया जान्द है इस अमिने त Junior पीरे मुर्चे सपी बंटी तवह संस्ताओं से बगा तर धितम हाता मैं आई हूई संकारता हैं जिडिमासर्चर ग्यां आई तो राजनितिक पार्च मा बंगला मुखी धाम नजीक लम्मा पिंचांग शार्पू रोड पर स्थित गुल मोहर सिटी में धाम के सस्थापक एवं संचालक नवजीत भारतवाच के ध्यक्षता में सापताहिक मा बंगला मुखी दिव्य हवन यग्य एवं गुरु पूर्णी मा पर्व बड़ी ही श् आपकर मुखे जुमान श्वेता भारतवाच से सपरिवार पूज और चनौपरांत हवन यग्य में अहूतियां डलवाई वहीं से यग्य में उपस्तित माभक्तों को अहूतियां डलवाने के बाद नवजीत भारतवाच ने अपने विचार व्यक्त करती हुए कहा कि वही कहलाती है जिसमें गुरू और शिष्य के बीच आत्मियता और प्रेम हो वहीं शिक्षा संसकार की और बढ़ सकती है जिसके अंदर आत्मियता और समवाद पदती हो उन्हें कहा कि वर्तमान की शिक्षा अब एक नई दिशा की और जा रही है जो ऑनलाइन होती चली जा रही है जिसमें गुरू और शिष्य के बीच की आत्मियता का समंद पूरा समाप्त हो रहा है तो वहीं सबसर पर राकेश प्रभाकर संजीव सौंदी श्रीकंठ जजे समीर कपूर अमरेंद कुमार शर्मा परदीप डॉक्टर शर्मा परदीप शर्मा धीरज मुनीश शर्म बलजिंदर सिंग, प्रिंस कुंडल, रोईत भाटिया, बलवंत बाला, मुनीश शर्मा, सुरेंदर शर्मा, एड्वोकेट राज कुमार, मोहित अशोक शर्मा, दिश्यांत शर्मा, बावाकर्ना, लवली, अश्वनी शर्मा, संजीव शर्मा, मुकेश चौधरी, अमरेंद सिंग, गौरव जोशी, संजीव सावरिया, यग्यदत, पंकच, करन वर्मा, राजिश महाचन, डॉक्टर गुपता, मानव शर्मा, राजीव, अशोक शर्मा, अभिलक्षे चुग, राकेश, ठाकुरु बलदेव सिंग, लक्की, सुनील जग्गी, प्रिवीन सहीत, भारी स संक्या में शर्दालू मौझूद रहे, वहीं आरती उपरांत प्रसाद रूपी लंगर भंडारी का भी आयोचन किया गया, जालंदर से हल्चल के लिए कैमरामेन सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट, प्रकार दे, जड़े महामाई ले, श्रिकार दा समान, और नाना प्रकार दे, हुर बस्तुमा, नादी दे चड़नाजी पेंड़ी दिया, महामाई एदे ही अपने जड़े पक्ता दे, सिर्दे उत्ते मेर परियाहत रखे, और अपना अशीर्वा दे, मैं इस दे नालना एदो सारे परगव बक्ता के, जेडा भी पागज्यान हवन यगे दिशाम ले होना, जावे, वो साब परिवार का मन गतलता है, जाड़ा माहमाई दे, गुरु बार्ना, उपन दे, गुरुहार दे, गुरु बुदाрипये जे जानगे, और जेड़ा शनी वार्दा हवन यगे करों बिना लसन के आयतों बढ़ी होई कोई भी बस्तू लेयान और महा मैं एक लूपी इटकरन और पोगलगवान और माधा अश्रीरवात प्रापतकरन जैमा बगला मुखी दी जैमा कनोजिया महा सभा की और से बाबा बरफानी श्री अमरनाथ यात्राहेतु जथा रवाना किया जिसे विधायक रमन रोडा ने हरी जंडी देकर रवाना किया इस मौके पर सभा के प्रधान पवन कनोजिया, हैरी कनोजिया, नितु कनोजिया, सनी कनोजिया, विशाल कनोजिया, अमरिस सर से आई हुए प्रधान ओम प्रकाश कनोजिया, सहीत शिव भक्तों ने बमम भूले के जयकारे लगाते हुए महौल को भक्ती में रूप प्रधान क जम्मो कश्मीर के लाल चौंक से श्री श्याम भक्त भजन समराट संचे मितल की अगवाई में 6 जून को चली 51 दिवसिय श्री खाटु श्याम यात्रा देर श्याम तपावंडी पहुंचने पर स्थमूर शहर निवासियों और श्याम भक्तों द्वारा भव्य स्वागत किया इस मौके पर स्थानिय पंच मुखी हनुमान एवं शनी मंदिर कमेटी द्वारा शहर की समाज सेवी संस्थाओं के सैयोग से बरनाला बठिंडा मार्क पर रॉयल पैलस में एक कारे करम आयोचित किया गया इस मौके पर उपस्तित श्याम भक्तों द्वारा यात्रा पर फूलों की वर्शा की गई और जूम गाकर भरपूर स्वागत किया गया यात्रा में शामिल भक्तों के लिए शहर निवासियों द्वारा खाने का प्रबंद भी किया गया था यात्रा पहुंचते ही पूरा वाता वरन शुरी श्याम भक्तो द्वरा लगाए गए जयकारों से गूंज उठा इस मौके पर मंदिर कमिटी के अध्यक्ष हरीश मित्तल गोशा, करन मित्तल, पवन कुमार बत्रा, प्रदीप कुमार तीली, अज़े बंसल, विनीत कुमार, सु ज़े मित्तल ने दैनिक सवेरा से विशेश बात्चित में कहा कि वे बाबागे रत के सहारे 700 किलोमेटर की यात्रा तैय कर चुके हैं, जबकि इसके बिना वे एक कदम भी नहीं चल सकते, बरनाला से हलचल चैनल के लिए विनोध शर्मा की रीपो, आखिल भारतिये दुरग 108 महाराज स्वामी सिकंदर चिके द्यक्षता में किया गया, जिसमें संगठन के पुरोहित पंडित चक्र प्रसाद जोशी ने व्यादिक मंत्रों का उचारन कर यग्यम वपस्तत माभक्तों से महायग्यमिया हूतियां डलवाई, इस महायग्यमिया अखिल भारतिये दुरग सेना संगठन के वैवब शर्मा, आमित गुप्ता, प्यूष जन, मोहित जन, डॉक्टर मुकेश कुमार सहित, असंक्या भक्त जन मौझूद रहे, जालंदर से हल्चल के लिए संदीप शर्मा की दिप तार लगातार अमवर्णाती जाकरा जीखें, उस द्वास पे मेरगुद गवाई महरानी के सब्सक्रस्त थासमार से जन शाकी सिमालों किते जारें, और पहुट जी बाख मेरानी के ने शिटारमाती जाकरा, जाँ ऊधी कही जाकरा के एक एक कम कपड़े जाकरा जाकरा, कम क काशा लेकिन परकाश बेड़ा के दाना पर्षेवां करें आपाशा का निया है एक प्रेक गाटरा जाए नियुन पड़ा गोड़। एक कि अदा के टावेट है जो हमाँ कि इस कि इपनी कि में देशार है in कि यात्रा गूंदर फिर से जाके महारमिदा, दोले मिधारिदा, जहां पेड़ी भी करवाच जाके नत्मस तरोंगा, पूरुन रची बात राकत करदा, ऐसी जड़ी आत्मा होती होना जख के हमिछा नत्मस तरोंगा, क्योंकि दूरे नहीं होगा, देखो आजे, तैस नहीं कि मिननों बता है कि किस प्रिजिशन के आजों सवर के आएगे, मिननों भी बता है, लेकिन फेर भी मैस, चुरू, बहुत सारे प्रिवार आजम से गनना, आप एपागोटी और बढ़े बचारी, इमेंसा ने नहीं आ रहे, अमेंसा जमीन जना जुड़ी रहे, आम हरीम बग ogi चल दुक्रां भाचं मुदन फादंस्तंबे जीवा की ले canぎlier, पुषी विनाशे, रीम ओम् स्वाराहा ओम हरीम पगलाम की सर्वति चान जाचं मुदन फादंस्तंबे जीवा की ले can या पुषी विनाशे, हरीम ओम स्वाहा और अब अन्त में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से जीरा के सुल्तानपूर रोड पर एक आई 20 कार की ट्रक से हुई भीशन टककर दोन ओजवानों की हुई मौट जालंधर कपूर्थला रोड पर हुआ भीशन सडखाच्सा एक व्यक्ति की हुई मौत दो गंबीर खायल भाजपा निता को गोली मारने वाले युवक को अम्रिस्तर पुलिस ने बुटबेड के दोरान किया काबू तीस बोर की पिस्टॉल की बरामत इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाप्त होती है और तासा चौनकरी के लिए देखते रहे हलचन लिए लाव में ख्कारी को बुटबे खायल